हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरी चैनल Cook With Me में। तो आज हम बनाने वाले हैं व्हाइट सॉस पास्ता की रेसिपी। सबसे पहले हम गैस ऑन करके उसके ऊपर हम कोई भी बर्तन रख लेंगे। उसमें हम डाल देंगे 2 कप पानी, यानी कि 500 ml पानी, और 1 कप हम उसमें डाल देंगे पास्ता। मैंने यहाँ पर मैक्रोनी पास्ता लिया है, आप कोई भी ले सकते हो। बाद में इसमें डाल देंगे 1 छोटा चम्मच नमक, 1 छोटा चम्मच तेल और इसको हम मिक्स कर लेंगे। पास्ता कुक करते समय तेल इसीलिए डाला जाता है क्योंकि पास्ता जो है वो आपस में चिपक ना जाए, इसीलिए। बाद में हम इसको ढक देंगे, 7 से 8 मिनट के लिए इसको हम पका लेंगे। हमें इसको 90% ही कुक करना है, पूरा कुक नहीं करना है, वरना जो पास्ता बनाते समय वो टूट जाएगा। बाद में हम इस छन्नी की मदद से इसको हम छान लेंगे और इसको हम ठंडे पानी से हम इसको साफ़ कर लेंगे ताकि पास्ता की कुकिंग जो है वही अटक जाए। बाद में हम सॉस बनाएंगे, नॉन स्टिक पैन रख देंगे। इसमें हम डाल देंगे 1 बड़ा चम्मच वाइट बटर। मैंने यहाँ पर घर का मक्खन लिया है, आप बाहर का भी ले सकते हो। इसके ऊपर हम डाल देंगे 1 छोटा चम्मच रिफाइंड तेल। तेल इसीलिए डाला जाता है क्योंकि बटर जो है वो जल ना जाए। थोड़ा सा गर्म हो जाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे 2 बड़े चम्मच मैदा। इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। इसको तब तक कुक करना है जब तक मैदा जो है वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। अच्छे से पकने देना है। बाद में मैंने यहाँ पर 1 कप दूध लिया है रूम टेम्परेचर का। इसको हम धीरे धीरे करते डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। अब ये जो गुठलियाँ जो आप लगातार चलाते जाएंगे तो गुठलियाँ जो है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी, डरना नहीं है इस तरह से। तो अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप ग्रेट की हुई प्रोसेस चीज़। अब हम इसमें डाल देंगे 1 छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, 1 छोटा चम्मच ऑरिगेनो और आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे मरी का पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं सॉस की कंसिस्टेंसी कैसी है। अब गैस ऑफ कर देंगे। हमने जो पास्ता कुक किया हुआ था वो पास्ता रख देंगे, इसमें डालकर मिक्स कर लेंगे हल्के हाथों से। इसको 2 मिनट के लिए हम ऐसे ही पकाते रहेंगे।
तो तैयार है हमारा व्हाइट सॉस पास्ता। मैंने यहाँ पर ऊपर से धनिया डाला था, आपको पसंद है तो आप डाल सकते हो। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को भी प्रेस करें। THANK you.